बेटा एक कुल को तारता है और एक बेटी दो कुल को तारती है। उसका जीवन प्रबल होना चाहिए। बेटी का जन्म, कोई हिमालय राज के यहां पूछे कि हिमालय राज बेटी के जन्म पर कितने प्रसन्न हुए थे, हिमालय राज बेटी के जन्म पर कितने खुश हुए थे, दक्ष प्रजापति बेटी के जन्म पर कितने खुश हुए थे। जिसके घर में बेटा जन्म लेता है वो एक कुल को तारता है, पर बेटी दो कुल को तार देती है। बेटा एक बार अपने माँ बाप को दुखी देख सकता है, पर बेटी कभी अपने माँ बाप को दुखी नहीं देख सकती। वो बेटी होती है सर्वस्व जो निछावर कर दे। हमने तो इस व्यासपीठ से कई बार कहा है, आज फिर कहते हैं कि जिसके घर में बेटी है वो भाग्यशाली नहीं सौभाग्यशाली है। उसके भाग्य को 100 बार गुणा करा जाए वो सौभाग्यशाली है। होना चाहिए। आज के जमाने में मालूम पड़ जाए कि बेटी है तो लोग बच्चा गिरवा देते हैं, भ्रूण हत्या करवा देते हैं, बेटी का जन्म नहीं होना, बेटी को पाल पोसना बड़ा मुश्किल। ना ना ना, बेटी है तो तुम्हारा जीवन है। हम तो यहां तक कहते हैं राजनीति में भी ध्यान रखना चाहिए, चुनाव लड़ने का टिकट उसी को देना चाहिए जिसके घर में बेटी हो। चुनाव लड़ने का टिकट भी उसके यहां देना चाहिए जिसके यहां बेटी हो। और निवेदन है, बेटी के मां बाप को निवेदन करूंगा कि आप भी अपनी बेटी की शादी उसी घर में करना जिस घर में बेटी हो। और मेरे ब्राह्मण संत साधु सन्यासी तपस्वी साधक उपासकों से भी निवेदन है, आप भी भोजन उसी के यहां करो जिसके घर में बेटी हो, तो हम भोजन ग्रहण करेंगे। क्योंकि बेटी भाग्य बना देती है, बेटी सौभाग्य बना देती है, बेटी बाप की किस्मत लिख देती है। वो तो कहीं भ्रम में ना पड़े बेटियां। मेरा निवेदन, यहां जितनी बेटियां बैठी हैं, जितनी बेटियां बैठी हैं, कितनी बैठी है, जरा खड़ी तो हो जाओ बेटियां, हो जाओ खड़ी हो जाओ, जितनी भी लड़कियां सब खड़ी हो जाओ, जितनी बेटियां बैठी है हो जाओ, चारों पंडाल में, चारों पांचों पंडाल में जितनी लड़कियां बैठी हैं सब खड़ी हो जाओ। जिनकी शादी नहीं हुई सब खड़ी हो जाओ, छोटी बच्ची से बच्ची लेकर बड़ी से बड़े तक। आज शिव महापुराण से संकल्प लेकर जाना आप कि हम जहां हमारे माता पिता चाहेंगे वहां शादी करेंगे, किसी एरे गेरे नत्थू घेरे से नहीं करेंगे।
किसी आड़े टेढ़े के साथ शादी नहीं करेंगे। हमारे माँ बाप की इज्जत को हम नहीं गिरने देंगे। जिस माता पिता ने पाल पोस कर बड़ा करा, जिस माता पिता ने हमको पढ़ाया, जिस माँ की कोख में मैं 9 महीने रही हूँ, जिस माँ ने मुझे गोदी में रखा, मालिश करी, कपड़े पहनाए, जानती नहीं थी, पढ़ाया, ट्यूशन, स्कूल, कोचिंग सब जगह भेजा, उनकी नाक नहीं कटने दूंगी। शादी मेरे माँ बाप के कहने पर चढ़ करूंगी। दोनों हाथ उठाकर बेटियां एक बार हार बैठी है बेटा, प्रणाम आपको, दंडवत नमन करता हूं आपके चरणों का, आपकी वात्सल्यता, आपकी करुणता। संकल्प होना चाहिए हमारे जीवन में। जहां बेटियां भटक जाती है तो दा केरल जैसी फिल्म बनाना पड़ जाती है। बेटियों को भटकने नहीं है, एक अपने जीवन को सार्थक करना है, हम अपने जीवन को धन्य बनाना। आप एक माता पिता का गौरव हो, आप एक माता पिता का जीवन हो। बहुत अरमान रखकर वो पढ़ने भेजता है आपको, आप उसके अरमान को डूबने मत देना, डूबने मत देना। बेटी बेटी है। बहुत विचित्र बात कहेंगे, आप लोगों को समझ में आएगी, उम्मीद है। बेटा मां को प्रिय होता है और बेटी बाप को प्रिय होती है। पिता को प्रिय है बेटियां। लोग कहते हैं बेटी की विदाई में मां ज्यादा रोती है। शिव पुराण कहती है बेटी की विदाई में जितना पिता रोता है उतना कोई नहीं रोता है, कोई नहीं। साथ में बैठकर भोजन करती है, पापा, बाबू, बाबूजी चाय ला दूं? दुकान से पापा आते हैं, पिताजी आते हैं और बेटी उनका चेहरा पढ़कर कह देती है, पापा मम्मी कहीं गई हैं, आई कहीं गई है, मैं तुम्हारे लिए चाय बना दूं पापा? बेटी बाप की दौलत है, साथ में बैठती है, रोटी खाती है। बाप की इतनी हैसियत नहीं होती कि बेटी की शादी में बहुत सारा दहेज दे दे, गाड़ी, बंगला, अलमारी, सोफा सेट देने की पिता की हैसियत नहीं होती। फिर भी पिता कर्जा लेकर आता है और अपनी बेटी की शादी में कमी नहीं रखता, कमी नहीं रखता बाप अपनी बेटी की शादी।
बेटी कहती है पापा मत कर्जा करो, कौन चुकाएगा, भाई छोटा है, घर की बड़ी मैं हूं, मेरी शादी कर दोगे तो कर्जा कब तक चुकाओगे? कोई बात नहीं लाडो, कोई बात नहीं। सब भोजन कर कर चले जाते हैं। बेटी की भावर भी हो जाती है, पापा सामने नहीं आते, कन्यादान कर कर एक और खड़े हो जाते हैं। जब जाती है बेटी, तब पिता बेटी के सामने जब आता है, बेटी कहती है पापा इतना कर्जा कर लिया, कैसे चूकेगा ना। बाप बेटी को गले लगाकर कहता है तू मेरी दुनिया की सबसे बड़ी पूंजी है लाडो, ये कर्जा तो कोई बात नहीं, बहुत मेहनत कर लूंगा, चुका दूंगा, पर सुनना बेटा, तेरे आने से मेरी जीवन की फुलवारी है। तेरा जन्म नहीं हुआ था उससे पहले दुखी था, पर जिस दिन तू मेरी गोदी में आ गई थी ना, उसके बाद मेरी जिंदगी की खुशियां 4 गुना बढ़ गई बेटी, तेरे को देखकर मैं खुश हो जाता हूं। विदा हो गए, चले गई। बेटी भी कहती है पापा बहुत दूर मत ब्याह देना, दूर ब्याह दोगे तो कहाँ मिलना होगा पापा, कभी तो आएंगे ना मिलने के लिए। उस बेटी की जो शादी करी और लड़का उसका सम्मान नहीं करता, आदर नहीं करता, गालियां देता है, उसको पूछता नहीं है, केवल एक नौकरानी की तरह उसको उपयोग में लेता है, तो उस बाप से पूछना जिसने उसको पाल पोस कर बड़ा करा, उसकी जिंदगी कैसी रहती होगी। पिता का जीवन, नारी का आदर सम्मान करना सीखो, अंत समय तक साथ देती है एक नारी, अंत समय तक। एक नारी का जीवन बड़ा विचित्र जीवन है। जब हिमालय राज के यहां से पार्वती मैया विदा हुई थी, हिमालय राज 7 दिन तक रोटी भोजन नहीं करे थे, 7 दिन तक उन्होंने भोजन नहीं ग्रहण करा था। पूछा था मैनावती ने, आप भोजन क्यों नहीं करते? बेटी का चेहरा सामने आ जाता है।
चेहरा सामने आ जाता है। उसको साथ में बैठकर हम लोग खाते थे, उसको स्कूल छोड़ने जाता था, कॉलेज छोड़ने जाता था, दुकान की शटर गिरा देता था, कोचिंग छोड़ने चले जाता था, आती थी लेने चला जाता था। कितना विश्वास। बेटा पर भले एक बार भरोसा पिता ना करता है, पर अपनी बेटी पर भरोसा पूर्ण करता है। प्रेम और प्यार में अंतर है। प्यार में खून खच्चर होता है। आखिरी में लोग प्यार कर कर शादी जरूर कर लेते हैं, पर इनकी जिंदगी नरक से बदतर होती है। रोते हैं, बिलखते हैं और मरते हैं। प्रेम प्रेम होता है जिसमें खून खच्चर नहीं होता, समर्पण होता है। राधा और कृष्ण का भी प्रेम था, पर दोनों में एक दूसरे में समर्पण का भाव था, कोई खून खच्चर नहीं हुआ। आज के जमाने में लोग उसको बदनाम कर दिए कि ये प्रेम प्रेम और प्यार में अंतर है। इसको समझिएगा। एक पिता का बेटी के प्रति प्रेम होता है, एक माता पिता का बच्चों के प्रति प्रेम होता है, एक पति का पत्नी के प्रति प्रेम होता है, पत्नी का पति के प्रति प्रेम होता है, सास ससुर का बहू बच्चों के प्रति प्रेम होता है, पोता पोती का दादा दादी के प्रति प्रेम होता है, नाना नानी के प्रति प्रेम होता है। इसको प्रेम कहते हैं। ये प्यार नहीं है, इसको प्रेम कहा गया। इसमें अपशब्द नहीं होते, इसमें गालियां नहीं होती, इसमें ताने।